नमो बुद्धाय। सर्वप्रथम हमारे शास्ता तथागत भगवान बुद्ध जी के चरणों में सादर प्रणाम हो, जिन्होंने मुझे धर्म बताए, सत्य की मार्ग दिखाए, उन हमारे परम पूजनीय गुरु गुरु भंते जी के चरणों में सादर प्रणाम। आज मैं आप लोगों को एक सत्य घटना के बारे में बताने जा रहा हूँ। एक ऐसा घटना जो सुनकर आप लोग आप लोगों का हृदय कांप उठेगा। बहुत ही दुख भरी घटना है। एक परिवार का, जिस परिवार में पिताजी पाप करके उस पिताजी को उसी पाप के कारण उसी जन्म में उसका फल मिला। दिट्ठ धम्म दिट्ठ धम्म वेदिनी। भगवान बुद्ध जी बताएं, ये कर्म तीन हैं, तीन प्रकार का कर्म होते हैं। पहला दिट्ठ धम्म वेदनीय, दूसरा उपपज्ज वेदनीय, तीसरा अपरा परिवेदनीय। ये जो कर्म का फल देने का तरीका है वो तीन तरह का है। दिट्ठ धम्म वे दिट्ठ धम्म वेदनीय मतलब मतलब उसका फल इसी जन्म में देता है। जो कुछ भी पाप किया तो उसका फल इसी जन्म में देता है। जो कुछ भी पुण्य किया तो उसका फल भी इसी जन्म में मिलता है। उसको बोलते हैं दिट्ठ धम्म वेदनीय। दूसरा भगवान बुद्ध जी बताए हैं उपपज्ज वेदनीय। जो कुछ भी पाप किया तो या कोई भी पुण्य किया तो उसका फल अगला जन्म में मिलता है, यानी कि मरने के बाद उसका अगला जन्म होता है, उसी जन्म में उसका फल मिलता है। तथा तीसरा है अपरा परिवेदनीय। अपरा परिवेदनीय मतलब जो कोई भी पुण्य किया तो या कोई पाप किया उसका कर्म का फल जन्मों जन्म में कभी कहीं भी दे सकता है। उसका समय नहीं है, उसका जगह नहीं है, जब उसको मौका मिलेगा तब दे देता है। उपपज्ज वेदनीय। ये तीन प्रकार के कर्म होते हैं। तो इस सत्य घटना में आपको देख सकता है दिट्ठ धम्म वेदनीय और उपपज्ज वेदनीय, दो कर्म इस जन्म में फल मिलता है उसको तथा मरने के बाद भी उसे फल मिलता है।
श्रावस्ती में एक परिवार था। उस परिवार में पिताजी थे, मम्मी थी तथा एक पुत्र था। वो पिताजी एक आ, क्या करता था, उसका काम धंधा था क्या, गाय को काट कर, गाय को मार कर उसका मांस को बेचना, प्राणी हिंसा करके जीवन बिताने का उसका जॉब था, उसका काम धंधा था। तो ये पिताजी हमेशा करते थे, वो एक दो दिन नहीं, हमेशा गाय को मार के बाजार में बेचकर उसका मांस थोड़ा बचाकर वापस घर में लाता था। क्यों? खाने के लिए। ये श्रावस्ती में हुआ था घटना, अभी से 2500 साल पहले। हमारे सास था तथागत भगवान बुद्ध जी भी वहीं श्रावस्ती में थे। ये पिताजी कभी भी पुण्य नहीं किया अपना जीवन में, कभी भी दान नहीं दिया, कभी भी संघ को सेवा नहीं किया, कभी भी भगवान बुद्ध जी को वंदना नहीं किया, कभी भी प्रवचन देशना धर्म नहीं सुना, कभी भी धर्म की रास्ता पर नहीं चला। ये पिताजी हमेशा प्राणी हत्या करके, पाप करके ही जीवन बिताया, क्योंकि पाप करते समय किसी को भी पता नहीं है कि उसका फल कैसा आएगा। सब लोग मध के समान पाप करते समय मध के समान बहुत खुशी से पाप करता है। जब उसका फल मिलता है तब रोते रोते भोगना पड़ता है। बहुत दुख, बहुत तकलीफ से उस पाप का फल भोगना पड़ता है। तो ये पिताजी हमेशा गाय मार के बाजार में बेचता था। भगवान बुद्ध जी भी श्रावस्ती में थे, लेकिन कभी भी भगवान बुद्ध जी से नहीं मिला, भगवान बुद्ध जी को वंदन नहीं करने गया। देखिए इसका दुर्भाग्य, कभी भी भगवान बुद्ध जी का देशना सुनने नहीं गया। देखिए इसका दुर्भाग्य, पुण्य नहीं था इसके पास। ये पचपन साल तक, ये पिताजी पचपन साल तक वही काम करने करते रहा, मतलब पचपन साल तक गाय मार कर बेच कर जीवन बिताया।
फिर क्या हुआ, एक दिन अभी तो पिताजी बूढ़ा हो गए। पिताजी गाय को, गाय मारकर मांस को बेचकर थोड़ा वापस लाता था हमेशा घर में खाने के लिए, अपने लिए। तो उस दिन भी लाया, लाकर पत्नी को दी। पत्नी को देकर वो पिताजी इसको बनाने के लिए बोला, इस मांस को बनाओ, हम स्नान करके आते हैं, करके नदी की ओर चल पड़ा। पिताजी स्नान करने के लिए नदी में गए। मम्मी इधर मांस बनाने के लिए तैयार हो रही थी। उसी समय क्या हुआ, घर में उस पिताजी का एक दोस्त, एक मित्र घर पर आया। आकर मित्र को बुलाया तो पत्नी आई अंदर से, बोली कि आपका मित्र तो अभी नहीं है, स्नान करने गए हैं, बोलिए क्या बात है। तो मित्र बोलते हैं, बहन मुझे थोड़ा मांस चाहिए, मेरा घर में परिवार लोग आए हैं, मेरा घर में रिश्तेदार लोग आए हैं, उन लोगों को देने के लिए थोड़ा मांस चाहिए हम, हम मुझे। तो वो पत्नी बोलती, मांस तो नहीं है, थोड़ा मांस बचा हुआ है, वो तो तुम्हारा मित्र के लिए है। तुम जानते हो मित, तुम्हारा मित्र मांस के बिना खाना नहीं खाता है, वो मांस के बिना कभी खाना नहीं खाता है। देखिए कैसा आदत है, अलग-अलग प्रकार का आदत रहता है सब लोग का। इसका आदत था मांस खाकर जीवन बिताना, मांस बेचकर खाकर ही खुशी रहता था। इसको पता ही नहीं था पाप है ये, इसको पता ही नहीं था बाद में बहुत दुख भोगना पड़ेगा इसी कर्म के कारण। तो पत्नी बोलती है नहीं दे सकते हैं ये मांस, तुम्हारा मित्र के लिए है। तो मित्र क्या करता है, जबरदस्ती पत्नी से छीन कर लेकर चला जाता है कि नहीं नहीं, मेरा घर में रिश्तेदार आया हुआ ज़रूरी है, मुझे चाहिए थोड़ा करके छीन कर लेकर चला जाता है। वो पत्नी बहुत दुखी होती है। पत्नी सोचती क्या करें अब, अब वो आएगा तो क्या करेगा पता नहीं करके, अब तो मांस नहीं है घर में। तो पत्नी सब्जी बनाकर सब खाना तैयार कर देता है। पति आता है उधर से घर पर, आकर खाना के लिए बैठता है। पत्नी खाना लाकर देती है, देखता है मांस नहीं है।
पत्नी से पूछती है कहाँ है मांस, मांस नहीं है इसमें। तो बोलता है, पत्नी बोलती है आज स्वामी आज मांस नहीं है। तो पति बोलता है कैसे मांस नहीं, हम अपना हाथ से तुम्हें दिया हूँ, मांस तो लाया था, कहाँ गया? तो पूरा जो घटना घटा था वो पूरा बता देता है कि आपका मित्र आया था, ज़बरदस्ती लेकर चला गया। तो बहुत गुस्सा होता है, बहुत सोचने लगता है थोड़ा, सोचते सोचते हाथ में चाकू लेता है, क्योंकि गुस्सा आने के बाद समझ में नहीं आता है क्या करने जा रहे हैं। गुस्सा आने के बाद सब लोग का आँख अंधा हो जाता है। आप लोग भी देखिए, अगर गुस्सा आता है उस समय आप लोगों को क्या करना चाहिए, क्या अच्छा ही है क्या बुरा ही है, कुछ समझ में नहीं आएगा। इसलिए गुस्सा गुस्सा करते समय आप लोग कभी भी निर्णय मत लीजिए, वो बहुत ही भयानक निर्णय रहता है, बहुत ही गलत निर्णय रहता है गुस्सा समय लेने वाला निर्णय। तो वो पिताजी क्या करते हैं, हाथ में चाकू लेते हैं, चाकू लेकर घर के पीछे जाते हैं। घर के पीछे एक गाय रहता है, उसका गाय बांधा हुआ रहता है पीछे पेड़ में। तो क्या करता है, गाय का मुंह खोल कर हाथ अंदर डाल कर जीभ निकाल लेता है, जीभ निकाल कर चाकू से काट देता है। देखिए, इसके पास थोड़ा भी दया करुणा नहीं था, थोड़ा भी मैत्री नहीं था, थोड़ा भी उस गाय के प्रति कोई मैत्री। क्यों क्यों रहेगा इसके पास मैत्री? क्योंकि जीवन भर ये तो गाय मारते आया है, इसके पास कहाँ से मैत्री, कहाँ से करुणा। देखिए, अभी गाय भी बहुत दुखी से चिल्ला रही है, मुख से खून गिर रहा है गाय का। वो पिताजी को उसके बारे में कोई दिक्कत नहीं, जीभ लेकर, गाय का जीभ लेकर पत्नी के पास जाती है, लो इसे बना कर दो मुझे, वो बोलता है। पत्नी बहुत डर जाती है, क्या करें, पति बोला है तो बना कर देना पड़ेगा। तो क्या करती है, वो जीभ को बनाकर पति को देता है खाने के लिए। पति जैसे ही वो जीभ को, वो जीभ मांस को मुख में डालता है, मतलब खाता है, वैसा ही उसका मुख का, उसका जीभ जो रहता है कट जाता है, कट कर बाहर गिर जाता है प्लेट में। देखिए, उसका पाप का फल उसी समय मिल गया।
उसका जीभ गिर जाता है, गिर कर वो चिल्लाने लगता है। चिल्लाकर गाय की तरह घुटना टेक कर गाय की तरह चारों तरफ इधर उधर घर में घूमने लगता है। मुख से खून गिर रहा है। मम्मी वो देखती है, अरे ये क्या हो गया, मेरा पति को ये क्या हो गया करके मम्मी भी पूरा रोने लगती है, चिल्लाने लगती है। घर में पूरा दुखी ही दुखी, ऐसे कैसे हो गया, सब सोच रहा। उसी समय मम्मी अपना पुत्र को, अपना बेटा को बुलाता है, बेटा इधर आओ, देखो तुम्हारा पिताजी, तुम्हारा पिताजी अपना कर्म करके देखो भोग रहा है। अपना पिताजी का कर्म का भागीदार तुम मत बनो, तुम, तुम पिताजी का छाया तुम पर नहीं पड़ने देंगे हम, तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो तुम, तुमको भी दुख भोगना पड़ेगा। देखो तुम्हारा पिताजी कैसे कर रहे हैं, कैसे मर रहे हैं, सामने दिख रहा है, मुख से खून गिर रहा है पूरा। मम्मी बोलती है पुत्र को, बेटा तुम यहाँ से चले जाओ, तुम मेरा चिंता मत करो, पिताजी का चिंता मत करो, घर का चिंता मत करो, यहाँ से चले जाओ कहीं दूर, अकेले जीवन बिताओ। फिर बेटा क्या करता है, क्या करें, यहाँ वहाँ से चला जाता है घर से। ये पिताजी बहुत ही चिल्लाते चिल्लाते रोते रोते वहीं पर मर जाता है, घर के अंदर ही। गाय भी मर जाता है। ये पिताजी जानते हैं कहाँ जाता है मर के? मरने के बाद अवीची महानरक में जाता है, क्योंकि जीवन भर प्राणी हत्या किया है। भगवान बुद्ध जी बताए हैं, जो कोई भी प्राणी हत्या करता है तो चाहे तो पुरुष हो या स्त्री हो, कोई भी प्राणी हत्या करता है तो वो मरने के बाद सीधा नरक में जाता है। अगर नरक में नहीं गया तो जानवर लोक में जाता है, बहुत ही दुख भोगता है। जैसे कोई आदमी बहुत बड़ा भारी उठाकर ले, नीचे पटकता है, उसी, उसी प्रकार वो सीधा नरक में जा गिरता है। भगवान बुद्ध जी बताते हैं, जो कोई भी पुरुष या स्त्री दुनिया में कोई भी अगर प्राणी हत्या करता है तो, या चोरी करता है तो, दूसरा के सामान को चोरी करता है तो, या व्यभिचार गलत काम करता है तो, या झूठ बोलता है तो, जानबूझकर झूठ बोलता है तो, या नशा करता है तो, या तो कोई चुगली करता है तो, चुगली कितना लोग चुगली करता है, या तो कोई ईर्ष्या करता है तो, या तो कोई झूठ बोलता है, या तो कोई ईर्ष्या करता है तो, या तो कोई दूसरा के सामान पर लोभ लोभ करता है तो, गुस्सा करता है तो, मिथ्या दृष्टि है तो, ये दशा कुशल है तो उसके पास। भगवान बुद्ध जी बताते हैं, जिस प्रकार से कोई आदमी भारी सामान लेकर नीचे पटकना जैसा, कितना तुरंत पट पटकने से कितना जल्दी से नीचे पटक जा, गिर जाता है, वैसे ही जो कोई भी ये अकुशल करता है तो, पाप करता है तो वो सीधा नरक में जा गिरता है, सीधा नरक में गिरता है। भगवान बुद्ध जी बताए हैं, ये चेतना को ही कर्म बताए हैं। चेतना हम भिक्षवे कम्मं वदामि, ये चेतना ही कर्म है। चेतना को ही भगवान बुद्ध जी कर्म बताए। चेतयित्वा कम्मं करोति कायेन वाचाय मनसा, चेतना को उत्पन्न करके कर्म करता है शरीर से, वचन से, मन से। अगर वो आ, उसका चेतना सही है तो, अच्छा चेतना मन, चेतना से, मन से, अच्छा मन से कुछ का शरीर से या वचन से या मन से करेगा तो वो पुण्य कर्म करता है। अगर वो बुरा मन से करता है तो शरीर से या वचन से या मन से उसका चेतना खराब है तो उसको पाप पाप फल मिलता है। ये जो व्यक्ति था जो गाय गौ घातक था, गाय मारने वाला था, ये जीवन भर चेतना उत्पन्न करके पाप किया, क्या? प्राणी हत्या। वो चेतना मूल करके ही पाप करता है। कोई भी पाप या पुण्य करता है तो चेतना ही मूल होता है, मतलब उसका आगे सबसे आगे आता है चेतना। चेतना हम भिक्षवे कम्मं वदामि, भगवान बुद्ध जी बताएं। इसलिए भगवान बुद्ध जी बताए हैं कि जो कोई भी चेतना मूल करके कोई भी कर्म करेगा तो उसका फल, उसका कुछ कुछ भी कर्म करेगा तो उसका फल बिना दिए खत्म नहीं होता है, उसका फल अनिवार्य देता है। अगर हम पाप किए तो मुझे जरूर दुख मिलेगा, अगर हम पुण्य किए तो मुझे जरूर सुख मिलेगा। अगर आप पाप किए तो दुख मिलेगा, अगर आप पुण्य किए तो आपको भी सुख मिलेगा। ये बुद्ध वचन है। तो क्या हुआ, वो पिता पिताजी वहीं पे मर गया। अपना बेटा को क्या मम्मी बोली चले जाओ यहाँ से। बेटा चला गया, जाकर दौड़ते दौड़ते जाकर सीधा चला गया कहाँ, तक्षशिला।
तक्षशिला जाकर वहाँ एक गुरुजी उनको मिले। गुरुजी के साथ वहीं रहने लगा। वो गुरुजी था, क्या चीज़ क्या सिखाता था वो गुरुजी? सोना का डिज़ाइन करने के लिए सिखाता था, सोना से डिज़ाइनिंग बनाने के लिए सिखाता था। तो बेटा धीरे धीरे वो भी सीख गया। सीख कर अभी थोड़ा बड़ा हो गया, बीस पच्चीस साल के आसपास में हो गया। तो अभी अच्छा से सोना का डिज़ाइन उसको बनाने आता है। गुरुजी एक दिन उसका हाथ में सोना दिया, देकर बोलता है इससे डिज़ाइन कुछ बनाओ। वो बेटा, वो अभी जवान हो गया, वो लड़का बहुत सुंदर से, बहुत सुंदर से एक डिज़ाइन बनाता है। गुरुजी वो देखकर बहुत ही प्रसन्न होते हैं। गुरुजी बताते हैं, अरे बेटा तुम तो बहुत तेज हो, बहुत दक्ष हो, बहुत सुंदर डिज़ाइन बनाए हो, तुम कहीं भी जाकर अकेले जीवन बिता सकते हो, इसलिए तुमको कहीं जाने का ज़रूरत नहीं है। मेरा पुत्री है, उससे तुम्हारा विवाह करवा देंगे, शादी करवा देंगे करके वो बेटा भी खुश हुआ। बाद में उस, उस आचार्य जो गुरु था उसका बेटी के साथ शादी करने के बाद वहीं रहने लगा। अब उसका परिवार वहीं। फिर कुछ समय के जाने के बाद बेटा बेटी भी हुआ, वो अलग एक परिवार बन गया। फिर उन लोग का मन में आया कि हम लोग श्रावस्ती जाना चाहिए, श्रावस्ती जाना चाहिए हम लोग करके पिताजी को मत यानी कि गुरुजी को छोड़कर वहीं पति पत्नी तथा अपना बच्चे लोग के साथ श्रावस्ती में आ गया। आकर वहाँ जॉब करने लगा। फिर वहीं घर बनाकर रहने लगा। आप लोग जानते हैं श्रावस्ती में भगवान बुद्ध जी सबसे ज़्यादा श्रावस्ती में रहे हैं। भगवान बुद्ध जी सबसे ज़्यादा देशना, सूत्र देशना सबसे ज़्यादा श्रावस्ती में ही प्रवचन किए हैं भगवान बुद्ध जी। इसलिए उन लोग आ गया, आकर अभी श्रावस्ती में रहता है। उन लोग क्या करता है, भगवान बुद्ध जी को वंदना करता है, हमेशा दान देता है। भगवान बुद्ध जी प्रमुख आर्य महासंघ को पिंडपात दान देता है। फिर हमेशा वंदना करता है, सेवा सत्कार करता है, करके हमेशा गुण धर्म बढ़ाते हुए जीवन बिताने लगा परिवार। फिर उन लोग सोचा एक दिन क्यों ना हम अपना पिताजी को, यानी जो उसका आचार्य था, अपना पिताजी को यहाँ बुलाना चाहिए, क्योंकि वो अकेले अभी बूढ़ा हो गए हैं, तो उनको भी बुला लेते हैं यहाँ श्रावस्ती में। बुलाकर उन, उनका हाथ से, उनका नाम से दान देने के लिए सोचते हैं। भगवान बुद्ध जी प्रमुख आर्य महासंघ को घर पर बुलाते हैं दान देने के लिए।
तो भगवान बुद्ध जी हरे मांसानु पधारते हैं घर पे, आकर बैठते हैं। तो उन लोग दान देकर बोलते हैं कि ये हमारे पिताजी हैं, हमारे पिताजी जीवन भर कुछ भी कुशल कर्म नहीं किया, पुण्य नहीं किए, इसलिए इनका नाम से हम लोग दान दिए हैं करके। भगवान बुद्ध जी उसी समय गाथा बताते हैं। वो गाथा इस प्रकार से है। भांडुपलासोव इदानीसी यमपुरुषपि च तं उपट्ठिता उय्योग मुखे च तिष्ठसि पाथेयं च तेन विच्यति। इसका अर्थ बहुत ही सुंदर भगवान बुद्ध जी बताते हैं। जिस प्रकार से ये तो पिताजी बूढ़ा हो गए, भगवान बुद्ध जी बताते हैं जिस प्रकार से पेड़ में जो पत्ता पक जाता है, पीला हो जाता है, जैसे गिरने वाला रहता है, कुछ ही समय में, कुछ ही समय में गिरता है, उससे पहले जो पेड़ में पका हुआ रहता है वैसा ही इसका भी जीवन है, ये पिताजी का भी जीवन है। इसका मतलब कब गिर जाएगा पता नहीं, इसका मतलब पिताजी कब मर जाएगा, कब मृत्यु होगा, इसका कोई पता नहीं। हम लोग का भी ऐसा ही है, हम लोग का कब मृत्यु होगा हम लोग नहीं जानते हैं, क्योंकि आप लोग देखते ही होंगे न्यूज़ में कितना आता है, बच्चा लोग भी मरता है, जवान लोग भी मरता है, शादीशुदा लोग भी मरता है, बूढ़ा बूढ़ी लोग भी मरता है, सभी लोग का मृत्यु आता है। कोई भी कि, कोई भी किसी का भी मृत्यु का समय नहीं जानता कि मेरा मृत्यु कब आएगा, उसका मृत्यु कब आएगा, किसी को नहीं बोल सकता। इसलिए भगवान बुद्ध जी बताएं पिताजी मृत्यु के पास हैं। तथा भगवान बुद्ध जी बताते हैं कि पिताजी को कि आपके पास यमदूत आकर खड़ा है। धर्म की रास्ता से गिरने वाले दरवाजा के पास रहने वाले आपको अपनी सुरक्षा के लिए कुछ भी नहीं दिखेगा। इसके बाद भगवान बुद्ध जी एक और गाथा बताते हैं। सो करो हि दीप मत्तनो खिप्पं वायम पंडितो भव निद्दांत मलो अनंगनो दिव्यंग आर्य भूमि में हिसी। इसका भी अर्थ बहुत ही सुंदर है। भगवान बुद्ध जी बताते हैं वो अपने को सुरक्षा रखना चाहिए, मतलब अपने को सुरक्षा रखना चाहिए, प्रज्ञावान होने के लिए जल्दी जल्दी प्रयास करना चाहिए। हम लोग को हमेशा प्रैक्टिस करना चाहिए धर्म प्रज्ञावान होने के लिए, क्योंकि आप लोग जानते होंगे भगवान बुद्ध जी बताए हैं प्रज्ञावंता सायं धम्मो नायं धम्मो दुप्पन्यस। इसलिए भगवान बुद्ध जी यहाँ बताए हैं प्रज्ञावान होने के लिए जल्दी जल्दी प्रयास करना चाहिए। तथा भगवान बुद्ध जी बताए हैं क्लेश गंदगी को दूर कर जल्द ही परिशुद्ध होना चाहिए।
अपने पास जितना भी क्लेश है, जितना भी गंदगी है, वो सबको दूर करके हम लोग का मन में कितना गंदगी, राग, द्वेष, मोह, ईर्ष्या, गुस्सा करते हैं, कितना गंदगी है, गंदगी का लिस्ट है पूरा। हम लोग अपना अपना मन देखिए, कैसा कैसा विचार आता है हम लोग का मन में, वो सब भगवान बुद्ध जी बताएं, वो सब दूर करके जल्द ही अपना ये चित्त को परिशुद्ध करना चाहिए। क्योंकि वो पिताजी भी मरने वाले थे, उनको बोल रहे हैं जल्दी जल्दी परिशुद्ध करने के लिए। हम लोग भी वैसे करना चाहिए। ये हम लोग अपना तरफ से लेना चाहिए कि भगवान बुद्ध जी हम लोगों को बता रहे हैं, क्योंकि हम लोगों का भी मृत्यु कभी भी आ सकता है, कोई समय नहीं है। इसलिए फिर भगवान बुद्ध जी बताते हैं, देव आर्य भूमि भूमि पर आने के लिए सोचना चाहिए। देव आर्य भूमि पर आने के लिए सोचना चाहिए, क्योंकि आजकल बहुत लोग पाप करने के कारण नरक में ही जाते हैं, कोई भी दिव्य लोक में नहीं जाते हैं, कोई भी स्वर्ग में नहीं जाते हैं। सभी लोग बोलते हैं ऊपर चला गया, ऊपर चला गया। हम लोग भी बचपन में सुनते थे, कोई भी बोलता था ये दादा कहाँ है, अब नहीं रहा, ऊपर चला गया। लेकिन सही में देखेंगे तो जीवन भर पाप करके नीचे गया नरक में, ऊपर तो स्वर्ग है, देवलोक है। इसलिए कोई भी नहीं बच सकता है पाप करने से। पाप किए तो उसका फल दुख है, क्योंकि भगवान बुद्ध जी बताए हैं, सुखस्य तम भिक्खवे अधिवचनम यदिदम पुण्य। ये पुण्य का दूसरा नाम क्या है? सुख। सुख यानी पुण्य, पुण्य यानी सुख। तो अगर पाप देखेंगे तो पाप का दूसरा नाम क्या है? दुख। दुख यानी पाप, पाप यानी दुख। आप, आप लोग अगर पाप करते हैं तो जरूर आपको दुख भोगना पड़ेगा। कभी भी पाप मत कीजिए। पाप नाम का जितना भी दुनिया में कुछ भी है सब त्याग दीजिए, सब त्याग दीजिए। पुण्य नाम से जितना भी है, जितना भी कुछ है कुशल नाम से, वो सब अपनाइए। आपका जीवन बहुत ही सुरक्षा हो जाएगा, बहुत ही आपका जीवन में जितना भी दुख है, दुख तक, तकलीफ सब दूर हो जाएगा। खुशी से जीवन बिता सकते हैं आप लोग, क्योंकि इसके बारे में आप देखे होंगे, ये जो गौ गाय का गौ घातक था, वो जीवन भर पाप करके कहाँ गया अंतिम में? इसको दिट्ठ धम्म वेदनीय फल भी मिला, उपपाज्य वेदनीय फल भी मिला। इसका मतलब इस जन्म में भी मिला उसका विपाक। मतलब प्राणी हत्या किया तो वो जीभ काटने के कारण इस जन्म में ही जीभ कटा उसका। लेकिन वो जीभ काटा, वो गाय का भी कुछ पाप था, वो गाय भी पिछला जन्म में कुछ पाप किया था, किसी का जीभ काटा हो या दूसरा कोई कर्म किया हो, क्योंकि कर्म के बारे में हम लोग कुछ नहीं बता सकता। भगवान बुद्ध जी बताए हैं, ये बुद्ध वचन है, खम्म विपाको अचिंत्य। भगवान बुद्ध जी बताएं खम्म विपाको अचिंत्य, कर्म विपाक अचिंत्य है। मतलब हम लोग सोचकर वो खत्म नहीं कर सकते हैं कितना है। इसलिए हम लोग को नहीं बोल सकता है वो ऐसा पाप किया तो इसका फल ऐसा मिलेगा। वो भगवान बुद्ध को ही सिर्फ बता सकते हैं। ये बुद्ध विषय है, हम लोग का, हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं इसके बारे में, कर्म के बारे में। को वो गाय भी कुछ कर्म किया होगा, उसका फल के अनुसार इस जन्म में उसका जीभ कटा। वो पिताजी भी उसका जीभ काट के अपना जीभ उस गिर गया कट कर, उसी जन्म का फल, इसी जन्म का फल उसे इसी जन्म में मिला। तथा मरने के बाद उपपाज्य वेदनी क्या मिला? नरक में गया, अवीची महानरक में, बहुत दुख भोगा। देखिए हम लोग को लगता है ये छोटा छोटा बात है, सब लोग को लगता है वो छोटा बात है। आजकल कितना बाजार में मुर्गा काटता है, मछली काटता है जिंदा, हम लोग अपना आंख से देखे हैं India में कितना लोग, वो कटवाने वाला था, था काटने वाला, दोनों को पाप मिलता है। क्योंकि चेतना हम भिक्षवे कम्मं वदामि, भगवान बुद्ध जी बताएं, चेतना, चेतना के अनुसार ही, चेतना ही कर्म बताएं भगवान बुद्ध। वो सोच कर बोलता है कि मुझे मुर्गा चाहिए, काटना है इसको, हमको नए फ्रेश चाहिए बोलता है, उसी समय चाहिए, उसी समय कटवाता है। तो उसका फल जो बोलता है, ऑर्डर देता है उसको, तथा जो काटता है उसको, दोनों को प्राणी हिंसा का फल मिलता है, प्राणी हिंसा का कर्म जमा होता है। इसलिए आप लोग ध्यान से रहिए, किसी को ऑर्डर भी मत दीजिए, किसी को बताइए नहीं कि इसे मारो। ऐसे बोलने से उसको भी प्राणी हत्या का पाप मिलता है। इसलिए आप लोग हमेशा सील सुरक्षा कीजिए, हमेशा हमेशा दान दीजिए। देखिए कितना सुंदर है भगवान बुद्ध जी का धर्म। हमेशा दान दीजिए, हमेशा दान देने के लिए हाथ धोकर तैयार रखिए।
क्योंकि दान से ही, पुण्य से ही सुख मिलता है। तथा हमेशा सील सुरक्षा कीजिए। आप लोग गृहस्थ हैं तो पंचशील हमेशा जीवन भर सुरक्षा कीजिए। प्राणी हत्या कभी मत कीजिए, चोरी कभी मत कीजिए, व्यभिचार, गलत काम यानी कि दूसरा स्त्री के साथ गलत काम करना कभी मत कीजिए। अपना पत्नी के साथ खुश हो जाइए तथा झूठ कभी मत बोलिए। पांचवा है, कभी भी नशा मत कीजिए। ये पांच कारण अपनाइए। आप लोग कभी भी कोई भी कभी भी आप लोग जेल में नहीं जाइएगा, क्योंकि ये सब के अनुसार ही जेल में जाता है लोग। पाप करने के कारण ही जेल में जाता है, पाप करने के कारण ही दुख भोगता है, पाप करने के कारण ही परिवार गिर जाता है। पुण्य करने से कोई नहीं ऐसा होता, पुण्य करने से कोई नहीं जेल में लेकर जाता, पुण्य करने से किसी का भी परिवार नहीं गिरता। इसलिए आप लोग पाप से डरिए तथा सील सुरक्षा कीजिए। आप लोग सील समय समय पर आप लोग उपोसथ लीजिए, पूर्णिमा के दिन, अमावस्या के दिन तथा एक महीना में चार बार पुण्य उपोसथ लिया जाता है। आप लोग अगर चार बार ले सकते तो बहुत अच्छा है। सील सुरक्षा कीजिए तथा ध्यान साधना कीजिए। हमेशा ध्यान कीजिए, एक दिन में कम से कम पाँच मिनट, अगर समय नहीं तो पाँच मिनट कम से कम मैत्री साधना कीजिए। हर दिन साधना कीजिए आप लोग, क्योंकि ध्यान का जो पुण्य रहता है वो बहुत पावरफुल रहता है, बहुत शक्तिशाली रहता है। ध्यान का जो पुण्य रहता है, भगवान बुद्ध जी बताए हैं कि दान से ज़्यादा सील सुरक्षा करने से पुण्य मिलता है, सील सुरक्षा करने से ज़्यादा भावना यानी साधना से पुण्य मिलता है। इसलिए आप लोग हमेशा ध्यान साधना कीजिए, क्योंकि मैत्री ध्यान के बारे में आप, आप लोग अभी जानते होंगे, इसलिए वो वो मैत्री ध्यान भी हमेशा कीजिए। कभी भी पाप मत कीजिए। आप लोगों के प्रति हम करुणा से हम बता रहे हैं, कभी भी पाप मत कीजिए। हमेशा दूसरों को मदद कीजिए, दान दीजिए, सील सुरक्षा कीजिए, भावना कीजिए। इसलिए आप सभी लोगों को खुशी से, शांति से, अच्छा से पुण्य करते हुए, सील सुरक्षा करते हुए, ध्यान साधना करते हुए खुशी से जीवन बिताने का भाग्य मिल जाए। नमो बुद्धाय।